नॉर्मल है लाइफ वैसी ही चलने वाली है। बाकी बॉम्बे बॉम्बे जैसी चलने वाली वैसी है।
आज सुबह सुबह हमने यहाँ पे अलग अलग जगह पे जाते हुए देख रहे हैं, जो रिक्शे वाले होते हैं उनकी लाइन नहीं दिख रही है। चाय वाले जो होते हैं यहाँ पे सब सुबह बहुत जल्दी शुरुआत होती है, वहाँ पर भी उनकी ग्राहकी पर असर होते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि आप Maharashtra बंद है, थोड़ा डर वर लग रहा है नहीं लग रहा?
हाँ, डर तो है सर, सिचुएशन देख के तो बंद करेंगे। सुबह एक दो घंटा करके फिर हम बंद कर देंगे।
एक दो घंटे बंद कर।
मौजूद हूँ Mumbai के डोमेस्टिक एयरपोर्ट पर। यहाँ पर जो है ऑटो रिक्शा तो दिखाई दे रही है, लेकिन दूसरी जगहों से जब यहाँ पर ऑटो रिक्शा आने वाले जो हैं उसकी कमी यहाँ पर दिखाई दे रही है।
घाटकोपर के रमाबाई कॉलोनी इलाके में आप देख सकते हैं लोग जो है वो सड़क पर उतर गए हैं और
हमारा बोलने का मतलब इतना ही है, क्या सरकार इनके ऊपर कार्रवाई करे।
उनका कहना है कि जब तक जो लोग इस घटना के आरोपी हैं वो पकड़े नहीं जाएंगे तब तक यहाँ ये लोग प्रदर्शन पर बैठे रहेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Business, आपके साथ मैं हूं अनुया यादव। नया साल Mumbai समेत Maharashtra के कई हिस्सों के लिए अच्छी तस्वीर लेकर नहीं आया। पिछले तीन दिन से Mumbai, पुणे और ठाणे समेत कई इलाकों में जातीय हिंसा की आग में झुलस रहे हैं। पुणे के पास स्थित भीमा कोरेगांव में भड़की जातीय हिंसा करीब करीब पूरे Maharashtra में फैल चुकी है और देश की आर्थिक राजधानी Mumbai तक इसकी आंच पहुंच चुकी है। हिंसक भीड़ बसों बसों और रेलवे स्टेशनों को अपना निशाना बना रही है। Mumbai में कभी न थमने वाली डब्बा वालों की टिफिन सर्विस भी आज बंद रही।
ये तस्वीरें उस शहर की हैं जिसे देश की आर्थिक राजधानी कहा जाता है, जिसे मिलेनियम सिटी कहा जाता है। वो Mumbai जाति हिंसा की आग में ऐसा घिरी कि कभी न थमने वाली शहर की रफ्तार थम गई। घाटकोपर हो या माहिम, दहिसर हो या वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे, जहां देखो वहां प्रदर्शन, सड़कें जाम, ट्रेनें रोक दी गईं, शॉपिंग मॉल, दफ्तर भी बंद, कहीं तोड़फोड़ तो कहीं सड़क जाम।
दलित समुदायों ने बुधवार को राज्य में बंद का ऐलान किया। इसने धीरे धीरे Mumbai समेत महाराष्ट्र के कई हिस्सों को अपनी चपेट में ले लिया। ये तस्वीरें पुणे, ठाणे और की हैं। प्रदर्शनकारियों की ओर से यातायात ठप करने की कोशिश की गई, स्कूल बंद रहे। इसके अलावा औरंगाबाद में इंटरनेट सेवाओं पर रोक लगा दी गई। कर्नाटक से महाराष्ट्र के बीच इंटरस्टेट बस सर्विस भी रोकी गई। पुणे के बारामती और सतारा की तरफ चलने वाली बसें अगले आदेश तक रोक दी गईं। ये सब शुरू हुआ था एक जनवरी से। महाराष्ट्र में पुणे के भीमा कोरेगांव में हिंसा हुई। हिंसा के साथ राजनीति शुरू हुई। जाति हिंसा की आग ने Mumbai को भी चपेट में ले लिया। भीमा कोरेगांव लड़ाई की दो सौवीं सालगिरह पर हिंसा भड़क गई थी। इसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई। गुस्साई भीड़ ने कई गाड़ियों और बसों को आग के हवाले कर दिया था। इस हिंसा के लिए एन सी पी अध्यक्ष शरद पवार ने दक्षिणपंथी संगठनों को जिम्मेदार बताया। पवार ने कहा कि हर साल ये दिन बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता रहा है, लेकिन इस बार कुछ दक्षिणपंथी संगठनों ने यहाँ की फिजा को बिगाड़ दिया। कांग्रेस ने आरोप लगाया कि भीमा कोरेगांव में हिंसा साजिश के तहत फैलाई गई। आपको ये भी बताते हैं कि आखिर ये भीमा कोरेगांव की लड़ाई थी क्या। भीमा कोरेगांव की लड़ाई एक जनवरी अठारह सौ अठारह को पुणे के कोरेगांव में भीमा नदी के पास उत्तर पूर्व में हुई थी। यह लड़ाई महार और पेशवा सैनिकों के बीच लड़ी गई थी। अंग्रेजों की तरफ पाँच सौ लड़ाके, जिनमें साढ़े चार सौ महार सैनिक थे और पेशवा बाजीराव द्वितीय के अट्ठाईस हजार पेशवा सैनिक थे। सिर्फ पाँच सौ महार सैनिकों ने पेशवा की शक्तिशाली अट्ठाईस हजार मराठा फौज को हरा दिया था। इतिहास की बात अलग, लेकिन एक बात जो परेशान करती है वो ये कि ये दो हज़ार अठारह चल रहा है। हम दुनिया में सुपर पावर बनने की बात करते हैं, Mumbai शहर को शंघाई बनाने की बात करते हैं, लेकिन आज भी जाति हिंसा की आग ऐसा तांडव मचा देती है। Bureau report, Zee Media.
और जातीय हिंसा की आग ने ऐसा तांडव मचाया कि महाराष्ट्र के कई शहरों में बसें जला दी गई, ट्रेनों को रोका गया, आम आदमी का जनजीवन जो है वो बेहाल हो गया आज और कड़ी परेशानी, बड़ी परेशानी हुई आम आदमी को। यहाँ पर एक बड़ा पैनल मेरे साथ है, उनसे आपका तारुफ सबसे पहले करा देते हैं। डॉक्टर विजय सोनकर शास्त्री हैं, स्पोक्स पर्सन हैं बी जे पी के। आमी याग्निक मेरे साथ हैं, स्पोक्स पर्सन हैं कांग्रेस के। डॉक्टर अवनीजेश अवस्थी आर एस एस के आइडियोलॉज हैं और साथ ही साथ प्रोफेसर दिनेश वर्षने जो कि लीडर हैं सी पी आई के, मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और अशोक भारती जो कि दलित थिंकर हैं वो भी मेरे साथ हैं। सबसे पहले तो डॉक्टर विजय सोनकर शास्त्री जी, आपके पास आना चाहूंगी और समझना चाहूंगी कि क्या इक्कीसवीं सदी में, जिस सदी में हम हैं सर, दो हज़ार अठारह में आप सरकारी संपत्ति को इतना नुकसान पहुंचा देते हैं, इस तरह से अगर कोई शांतिपूर्ण तरीके से यहां पर प्रदर्शन कर रहा है तो वहां पर हिंसा भड़का दिया जाता है और हर समय पर दलितों को बीच में क्यों ला दिया जाता है सर? दो हज़ार अठारह में भी हम अगर जाति की ही बात करेंगे, इस तरह से जातिवाद की बात करेंगे तो फिर देश तरक्की कैसे करेगा?
देखिए, ये बात तो कांग्रेस को समझनी चाहिए, अन्य जो कांग्रेस के सहयोगी दल हैं अथवा लेफ्ट पार्टियों को समझने की आवश्यकता है कि वास्तव में क्या दलितों का अलग से एक आइलैंड बना करके इस देश में उन्हें रखा जाएगा? क्या यह देश जाति पाति पंथ संप्रदाय की दृष्टि से ही राजनीति पर आधारित होगी, अथवा कितनी मुश्किल से तो देश को जाति पाति पंथ संप्रदाय की राजनीति से निकाल करके बाहर लाया गया है, क्या फिर ये लोग उनको वहीं फिर पहुंचा देना चाहते हैं क्या? आज जब देश में आवश्यकता इस बात की है कि करोड़ों करोड़ जो हमारे देश में लोगों की समस्याएं, उन समस्याओं का समाधान हो, देश में इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़े और ख़ासतौर से व्यवसाय का एक अच्छा माहौल बने ताकि हमारे जो बेरोजगार नौजवान हैं उनको नौजवान उनको रोजगार मिल सके। ऐसी तमाम स्थितियों में जाति पाति पंथ संप्रदाय की राजनीति में फिर से देश को ले जाने वाले लोगों को तो ये सोचना ही पड़ेगा। और होता क्या है कि जब लोग वो लोग जो राजनीतिक रूप से निराश हो जाते हैं आगे पीछे
डॉक्टर शास्त्री, कौन लोग हैं कौन लोग हैं जो यहाँ जातीय हिंसा कर रहे हैं आपके मुताबिक? क्योंकि अगर देखा जाए तो चुनावों से पहले जिस तरह की जातीय राजनीति की जाती है उसका फायदा तो हर पॉलिटिकल पार्टी को होता है सर।
नहीं, देखिए इस संदर्भ में आपको
और आपकी जानकारी के लिए दो नाम मैं यहाँ पर बता दूं, संभाजी भिड़े और मिलिंद एकबोते। मेरे ख्याल से नाम तो आपने दोनों के सुन ही लिए होंगे और मैं आगे क्या कहना चाहती हूँ ये चाहती हूँ ये भी आप समझ ही गए होंगे। सर, ये दोनों लोग क्या कर रहे थे वहां पर?
देखिए मैं आपको स्पष्ट बता देना चाहता हूं कि जो आप कहना चाहती हैं वो कई चैनल पर मुझसे भी प्रश्न अभी किए गए हैं कि ये लोग कांग्रेस ये लोग राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लोग हैं।
हम्म हम्म
पहली बात तो ये कि स्वयंसेवक संघ के लोगों ने स्पष्ट रूप से कह दिया है कि ये उनके लोग नहीं हैं और गलत ढंग से उनको बीजेपी अथवा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जोड़ा जा रहा है।
हम्म अच्छा।
दूसरी बात मैं आपको ये बतलाना चाहता हूं कि सच्चाई देखिए ये है कि ये देश बड़ी बड़ी मुश्किलात से बाहर निकला है। जाति पाति पंथ संप्रदाय की राजनीति ने किस तरह से देश को बांट दिया था।
सर, आम आदमी से बेहतर ये बात कोई नहीं जानता, लेकिन शायद पॉलिटिकल पार्टीज ये बात नहीं समझती हैं। आमी याज्ञिक, आपके पास आना चाहूंगी।
नहीं, मैं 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 एक सेकेंड एक सेकेंड और लूंगा, एक सेकेंड एक सेकेंड केवल बस इतना मैं कहना चाहता हूं कि अभी आपने जो कहा कि राजनीतिक पार्टियां आज जाति पाति पंथ संप्रदाय की राजनीति कर रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट रूप से मैं कहना चाहता हूं कि हम जाति पाति पंथ संप्रदाय की राजनीति नहीं कर रहे हैं और बड़ी मुश्किल से हम विकास के मार्ग पर, विकास की राजनीति पर देश को लेकर के आए हैं।
एक एक मिनट सर, एक सर सर मैं आपके पास लौट कर आऊंगी क्योंकि आपने आप आप ये कह रहे हैं कि ये दोनों लोग जो है जी ठीक है डॉक्टर शास्त्री, फिर आप इस सवाल का भी जवाब दे दीजिएगा कि पिछले अगर इतने सालों से इतने सालों से ये लोग शौर्य दिवस मनाते आए हैं तो क्या यहाँ महाराष्ट्र की सरकार उसके लिए तैयार नहीं थी कि सही इंतजाम किए जाएं?
तो ये उनको समझना होगा कि जो लोग फिर से देश को उसी दिशा में ले जाना चाहते हैं।
और चलिए, अगर सही इंतजाम वहां नहीं किए गए और एक शख्स की जान चली जाती है तो संभाजी भिड़े और मिलिंद एकबोते वहां पर क्या कर रहे थे? और फिर ये भी बताइएगा कि आज जब महाराष्ट्र में बंद था तो सरकारी संपत्ति को किस तरह का नुकसान पहुंचा है, उसके लिए जिम्मेदार कौन है? आमी याज्ञिक, आपके पास आऊंगी, बताइए।
देखिए, मैं इतना जरूर बताना चाहता,
एक मिनट सर, सर, सर ये तीन सवाल आपसे पूछे हैं मैंने, आप जवाब सोच लीजिए, आपके पास आऊंगी मैं। जी आमी,
देखिए, आप एक ये एक ऐसे दिवस की बात कर रहे हैं जिस दिवस को दो सौ साल से लोग शौर्य दिवस मना रहे हैं। अब इतने लोग इकट्ठा होने वाले हैं तो Maharashtra सरकार को पता होना चाहिए कि when there is so such a huge crowd कितना उनको बंदोबस्त करना चाहिए। पर आप देखेंगे कि एक रिकॉर्ड रहा है कि जहां भी बी जे पी रूल स्टेट्स है वहां ये लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति पता नहीं कैसे बन जाती है और फिर आक्षेपबाजी शुरू हो जाती है। वो हमेशा इसमें अनसक्सेसफुल रहते, फेलियर हो जाते to control law and order, बाद में उनको सब याद आता है। दूसरी बात कि आप अगर देखेंगे तो ये दो नाम आपने जो दिए उन पे एफ I R हो गई है, वो वहां थे। और ये अगर जो बी जे पी स्पोक्स पर्सन साहब ऐसे साहब ऐसे कहते हैं कि भाई हमें पता नहीं है कि आर एस एस ने ऐसा बोल दिया है, तो ये गलत बात है, क्योंकि हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर वहां जाके जब भाषण दिया तो कहने लगते हैं, उन्होंने कहा था कि मैं तो इनके नेता से, उनके इन्विटेशन से आया हूं, तो वो जानते हैं।
नहीं नहीं हमें पता नहीं है, मुझे पता है ये लोग आर एस एस के लोग नहीं है। मैडम, आप कृपया अपने आप को करेक्ट कर लें, आप कृपया करेक्ट कर लें, वो लोग आर एस एस के लोग नहीं हैं।
पर तीसरी बात यह है तीसरी बात यह है तीसरी बात यह है तीसरी बात यह है
और आपके जबरदस्ती कहने से, आपके निराशा और हताशा में इस तरह के बयान देने से जनता
एक मिनट डॉक्टर
तीसरी बात यह है
भी इसे नहीं मानेगी।
शास्त्री, उन्हें अपनी बात पूरी करने दीजिए सर, एक मिनट, उन्हें बात पूरी।
नहीं, इन्होंने मेरे ऊपर ऑब्जेक्शन किया, मैं उनको कभी, मैंने कभी ये नहीं कहा कि वो आर एस एस के लोग हैं या मुझे जानकारी नहीं है, ये गलत बयान कर रही हैं।
नहीं डॉक्टर शास्त्री, डॉक्टर शास्त्री, शायद पॉलिटिकल पार्टीज ये भूल जाती हैं कि आम आदमी जिस मेहनत से पैसा कमाता है उसके बाद सरकारें टैक्स लेती है और उसी टैक्स से डेवलपमेंट होता है सर। लेकिन अपने फायदे के लिए किस तरह की जातीय राजनीति पॉलिटिकल पार्टीज करती हैं वो आप सब लोग जो बैठे हैं मुझे बताने की जरूरत नहीं है।
देखिए, वहां पर दो सौ बरस से ये ये सेलिब्रेशन हो रहा था और वहां पर
आप आमी याग्निक को एक बार जवाब देने दीजिए सर, और भी और भी लोग हैं पैनल में, उनसे भी बातचीत करेंगे। जी मिस याग्निक।
तीसरी बात, दो बात मैंने बताई, वो चाहे कुछ भी कह दे, हमारे पास, मैं it's in public domain के अपने ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर उनके न्योते से गए थे वहां पे और उन्होंने कहा था कि मैं यहाँ इसलिए आया हूं क्योंकि मुझे भिड़े साहब ने बुलाया है। वो सारे फोटोग्राफ्स पब्लिक डोमेन में है, मैं
हम्म
अरे मैडम, बहुत सारे पत्रकार भी प्रधानमंत्री जी से मिलते हैं, तो क्या वो सारे लोग आर एस एस के हो जाते हैं?
कुछ कहीं से लेके नहीं आई हूं, तो वो जान पहचान वाले हैं और वो वहां कैसे थे, उसकी प्रेजेंस की बात, उसकी प्रेजेंस उसकी प्रेजेंस की बात उसकी प्रेजेंस की बात वो पुलिस ने एफ I R रजिस्टर कर दी है, वो अपना काम करेंगे।
बहुत सारे लोग प्रधानमंत्री से मिलते हैं।
तीसरी बात तीसरी बात यह है कि divide and rule, divide and rule और ये कास्ट कॉम्बिनेशन की जो बात करते हैं, कास्ट डिवाइड की बात करते हैं, वो सिर्फ बी जे पी करती है।
ये तो विदेशी नीति है, डिवाइड एंड rule, ये विदेशी नीति है, ये अंग्रेजों ने चलाया है।
उनके पास सिर्फ आक्षेप करने के बाद कोई बात नहीं है, उनके पास और कुछ है नहीं करने के लिए।
इसको तो बेटर होगा विदेशी लोगों से पूछा जाए कि भारत में divide and rule कौन कर
Their governance model has
मिस miss याज्ञिक,
रहा है, ये
failed in every
ये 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 पॉलिटिकल पार्टीज जो कर रही है ना, शायद वो भूल रही हैं कि आम आदमी समझता है कि उनके लिए यहाँ पर क्या कुछ हो रहा है।
कांग्रेस के अलावा कौन कर रही है?
डॉक्टर अवनीजेश अवस्थी जो कि आर एस एस आइडियोलॉज हैं, वो भी मेरे साथ यहाँ पर है। डॉक्टर अवस्थी, जो स्थिति अब देश में बन रही है, क्योंकि आप आर एस एस को बहुत करीब से जानते हैं सर, सबसे पहले तो इन दो लोगों के बारे में बता दीजिए सर, क्योंकि ए, एक विपक्ष बार बार ये आरोप लगा रहा है कि सोची समझी रणनीति के तहत इस तरह से आ, हिंसक वहां पर कुछ लोग हुए और उसमें एक शख्स की जान चली गई। सर, दो हज़ार अठारह में हम हैं, मेरे ख्याल से अब जो पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर हैं वो काफी पढ़े लिखे हैं और समझना होगा कि सरकारी, सर सबसे ज्यादा दुख होता है सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचना। आप देखिए, एक दिन के लिए अगर महाराष्ट्र जैसा राज्य बंद होता है तो कितना नुकसान होता है, आप शायद बेहतर समझते होंगे।
अनुया जी, आपको बड़े आसान से बात कर देता हूं। कांग्रेस पार्टी जिस सवाल जो आरोप लगा रही कांग्रेस पार्टी के, तो दिग्विजय सिंह ने कहा था छब्बीस ग्यारह आर एस एस ने करवाया था, उनको तो हर घटना में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का हाथ नजर आता है। मजे की बात यह है, महत्वपूर्ण बात यह है कि जे एन यू में उमर खालिद और जिग्नेश जो भारत की बर्बादी होगी, भारत के टुकड़े होंगे, ये नारे लगा रहे थे, ये लोग क्या कर रहे थे वहां पर? बेसिकली मूलतः बात यह है कि कांग्रेस जब सत्ता से बाहर होती है तो निरंतर जातीय समीकरण बनाती है, जातियों में बांटती है ताकि सत्ता में रह सके। लगातार सत्तर में से साठ साल कांग्रेस ने कांग्रेस ने इसी तरीके से विभाजित करके समाज को, महिलाओं को, आप जानते हैं कि उसने कांग्रेस का चेहरा समझ में नहीं आता। लोकसभा में एक बिल का समर्थन करती है, राज्यसभा में उल्टा कर देती है। कांग्रेस का कोई चेहरा नहीं है। अभी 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 आप बात जो कर रही हैं, जिसके बात करेंगे कपिल सिब्बल उनके लिए वकालत करेंगे, कपिल सिब्बल उन्हीं आतंकवादियों की वकालत करते हैं कोर्ट में खड़े होकर के। इसलिए कांग्रेस को आरोप लगाने से पहले अपने गिरेबान में झांकना चाहिए और इस हताशा में कि वो जातीय विद्वेष भड़का करके सत्ता पालेगी ये भूल जाए। एक दिन में महाराष्ट्र में शांति होगी, वापस ले लिया बंद।
ठीक है डॉक्टर अवस्थी, डॉक्टर अवस्थी, आप जो भी बात कह रहे हैं, आप उमर खालिद की यहाँ पर बात करते हैं और बी जे पी और सर एक मिनट एक मिनट बी जे पी बी जे पी और आर एस एस उमर खालिद की बात करते हैं, कांग्रेस यहाँ पर कहती है संभाजी भिड़े और मिलिंद एकबोते जिनका आर एस एस से भी संपर्क है, आर एस एस के काफी करीबी हैं, उनके बारे में कहती है।
अब देश की जनता ने जातीय समीकरण में बंटने के लिए मना कर दिया है। कांग्रेस अपने इस मंसूबे में सफल होने वाली है नहीं।
सर मैं इन सबसे ऊपर उठकर किसके साथ किसका क्या संबंध है वो आम आदमी जानता है सर, लेकिन एक बात बताइए मुझे, जो सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचा है, जो आम आदमी को परेशानी हुई है सर, ट्रेनें नहीं चली है, लोगों के घर तक दूध नहीं पहुंचा है, Mumbai के डिब्बा वालों ने अपनी सर्विस आज के लिए बंद कर दी थी।
अनुया जी, इससे ऊपर उठने की जरूरत नहीं ना, ये वास्तविकता देखने की जरूरत है। ये जिसने जे एन यू में जिसने नारे लगाए थे भारत की भारत तेरे टुकड़े होंगे, उसके बारे में एक एक साफ राय बननी चाहिए, एक साफ साफ स्पष्ट मत सामने आना चाहिए।
डॉक्टर अवस्थी, डॉक्टर अवस्थी, आप समझने की कोशिश कीजिए यहाँ पर कि देश की आर्थिक राजधानी से लेकर वो पूरा का पूरा राज्य, सर आप तस्वीरें देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कितनी बड़ी संख्या में लोग सड़कों पर उतरे, कैसे आम आदमी को यहां पर परेशानी हुई। सर, इसकी जिम्मेदारी किसकी है, कौन लेगा इसकी जिम्मेदारी? क्या दो हज़ार अठारह में भी हम यही करते रहेंगे, हम जातीय राजनीति करते रहेंगे? एक ग्रुप यहां पर शौर्य दिवस बनाने के लिए आगे बढ़ता है, उसमें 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 एक एक आदमी की मौत हो जाती है, झंडे लेकर लोग आते हैं, आंदोलन होता है, गलत बयानबाजी होती है, कब तक ये करते रहेंगे सर?
बिल्कुल नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होने वाला, बिल्कुल भी होने वाला नहीं है। मैं अनुया जी, अनुया जी मैं आपको बता दूं, देश की जनता अब जातियों में बट जातियों में बट करके किसी को सत्ता सौंपने वाली नहीं है। कांग्रेस को यह बात समझ में नहीं आ रही, ये उसकी मुश्किल है, ये उसकी दिक्कत है।
ठीक है, प्रोफेसर दिनेश वार्ष्णे भी मेरे साथ हैं, स्टूडियो में हैं। Sir I am so sorry आपके पास थोड़ी देर से आ रही हूं, लेकिन आ, सच कहूं तो बीजेपी और कांग्रेस दोनों को शायद आ, या या यूं कहूं कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज एक तरह से ये समझ गई है सर कि अगर राजनीति करनी है तो दलितों का कार्ड यहां पर खेल लिया जाए। हर राज्य में पंद्रह परसेंट से ज्यादा दलित है। जब भी चुनाव होते हैं तो चुनावों से पहले उनकी याद आ जाती है और शायद उनके लिए जब कुछ करने की बारी आती है।
नहीं देखिए, मैं इस बात को
एक मिनट सर, एक मिनट, आपसे आपसे मैंने बात की थी डॉक्टर शास्त्री, एक मिनट। ये ये सब हमने देखा है, लेकिन मेरा बस एक ही सवाल है यहाँ पर कि आम Mumbai का जो आज हमारा ये शो देख रहा है सर, उसे इन सबसे कोई मतलब नहीं है। आप समझ रहे हैं? आपको तस्वीरें आप अपने पीछे भी देख लीजिए, हम स्क्रीन पर भी दिखा रहे हैं और दिन भर भी आपने तस्वीरें देखी होंगी। ये तस्वीरें परेशान करती है, खासतौर पर दो हज़ार अठारह में।
देखो अनन्या, एक बात सुनिए, जब भी आम जनता कोई आंदोलन करती है, आमतौर पे मीडिया में और ये हल्ला काट दिया जाता है, सब मुश्किलें हो रही हैं जनता को। मुश्किलें तो नोटबंदी के समय भी हुई थी, तैंतीस करोड़ लोगों को लाइन में धकेल दिया था। मुश्किलें तो बेरोजगारी है, पांच करोड़ लोगों की नौकरी चली गई नोटबंदी से, उससे भी मुश्किलें हो रही हैं। मुश्किलें तो इकोनॉमी का स्लो डाउन है जबरदस्त हिंदुस्तान में, किसी भी इमरजेंसी के लिए हमें तैयार रहना होगा, वो उससे भी हो रही है।
प्रोफेसर वार्ष्णे, आप आप मेरा शायद सवाल नहीं समझे हैं सर।
इसलिए एक
सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचना, सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचना सर, ये वो पैसा है जो आम आदमी मेहनत से कमाता है, टैक्स के रूप में देता है।
हाँ, वो आपकी बात सही है कि हिंसा हिंसा का समर्थन किसी को नहीं करना चाहिए, ये बात आपकी सही है अनन्या। पर यहाँ पे एक चीज देखिए कि हिंसा कहां से शुरू हुई।
और फिर नहीं नहीं सर, आप आप डीमोनेटाइजेशन, जी एस टी, इन सबको मत लाइए सर।
हिंसा नहीं नहीं मैं इसलिए बता रहा हूं उसको कि हिंसा किसने शुरू की।
हाँ
पुलिस स्टैंडर्ड पुलिस प्रोसीजर में ये रूल है, हर ऑफिसर को ट्रेनिंग में पढ़ाया जाता है I P S की, कि अगर दो वारिंग ग्रुप्स एक रास्ते से आ रहे हैं तो दोनों को रास्ता अलग अलग दिया जाएगा या दोनों को अलग अलग रोक दिया जाएगा। मैं इस बात को मानने को बिल्कुल तैयार नहीं हूं कि जो एक परमिशन लेके शौर्य दिवस मनाया जा रहा था, वो बच्चे जब लौट रहे थे या जो भी लोग लौट रहे थे, उन पर सडनली भगवा झंडा लेके आक्रमण कर दिया जाता और लोकल इंटेलिजेंस यूनिट महाराष्ट्र को और महाराष्ट्र की पुलिस को कुछ नहीं पता था। कोई इस पे विश्वास करेगा इस थ्योरी पे? ये जानबूझ के हमले कराए जाते हैं जिससे जनता जो है जातिवादी संघर्ष में पड़ी रहे, बेरोजगारी, महंगाई, शिक्षा का निजीकरण, विश्वविद्यालयों को बंद करने की साजिश,
अरे जे एन यू में हुआ था, वो किसकी पुलिस को मालूम था? वो सी बी आई की पुलिस को मालूम था।
प्रोफेसर
भारत की
सरकारी स्कूलों की
वार्ष्णे,
बर्बादी के
जमीनों को निजी
ये ये
भारत तेरे
घरानों को देने की साजिश,
साजिश ना
टुकड़े होंगे,
अनन्या
ये जनता
ये
जी,
में ना आए।
सी बी आई की इंटेलिजेंस को
सर,
ये जानबूझ के खेल खेला जा रहा है इस देश
मालूम था ना। वही तुम्हारा
ये ये साजिश
में ये।
सी बी आई का कन्हैया कुमार,
और हम अफसोस की बात है,
ये साजिश सभी पॉलिटिकल पार्टीज
वही सी बी आई का कन्हैया
नहीं,
की है सर,
कुमार था ना, आज वही जिग्नेश और
मैं आपको बताता हूं उसका उदाहरण।
सभी पॉलिटिकल
उमर खालिद वहां पहुंचे
केरल में
पार्टीज की है।
और हिंसा फैलाई उन्होंने।
अगर अगर किसी भी समुदाय,
कांग्रेस के मंच से क्या होता है ये
भारत के टुकड़े
अनन्या एक मिनट,
भी हमने देख लिया,
करने के जो आप कोशिश
अनन्या एक मिनट, देखिए आप आपने
आपके मंच से क्या होता है सर?
कर रहे हैं ना दिनेश वार्ष्णेय,
आपने मुझे बीच में टोक दिया।
हाँ
अगर किसी भी जाति या किसी भी समुदाय या किसी का भी अगर उत्थान करना है तो बीजेपी, आर एस एस या कांग्रेस या हम सब आर्थिक उत्थान करें।
इसमें सफल होने वाले हैं नहीं। एक लोकसभा का, एक राज्यसभा का, ये सदस्य रह गया आपका। इस जाति की राजनीति के कारण आपके सिर्फ दो सदस्य हैं।
केरल उसका एक उदाहरण है।
आपके कन्हैया कुमार की वजह से, जिग्नेश मेवानी की वजह से आपके सिर्फ दो सदस्य रह गए।
एजुकेशन लेवल हाई कर दिया, एजुकेशन लेवल हाई कर दिया तो उनकी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आई।
देश की जनता ने आपको बुरी तरह
चाइना उसका उदाहरण
ठीक
नकार दिया है,
है।
है, ठीक है,
फटकार दिया, बाहर कर दिया आपको।
ये सिर्फ कम्युनिस्ट कर सकते हैं।
ठीक है,
और इस बात को आर एस एस बीजेपी मान ले कि जातिवादी
हाँ
आपको लोकतंत्र में चुनावी राजनीति से बाहर कर दिया आपको इस
भेदभाव सबसे ज्यादा ये करते हैं। मनुस्मृति की ये दोनों
ठीक है।
देश की जनता ने।
निंदा करने,
प्रोफेसर
इस देश की
सोनकर जी और
वार्ष्णे,
जनता ने जो चीन
अविनेश जी,
प्रोफेसर वार्ष्णे ये कम्युनिस्ट कर सकते हैं या नहीं ये तो मैं नहीं जानती, लेकिन मैं इतना
जो चीन की भाषा बोलता हो, जो चीन की भाषा बोलता हो, जो
पूरे विश्व में उदाहरण है,
जरूर, एक
पाकिस्तान की भाषा
पूरे विश्व में
मिनट सर,
बोलता हो,
उदाहरण है।
लेकिन मैं इतना जरूर जानती हूं कि आम आदमी अपने वोट का जब इस्तेमाल
देश की जनता उसको स्वीकार करने वाली नहीं है।
अरे आप तो मनुस्मृति के ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य की राजनीति को चलाते हो अवनीजेश।
करता है उसके बाद, एक मिनट सर, एक मिनट, आम आदमी अपने वोट का इस्तेमाल करता है और उसके बाद वो एक पॉलिटिकल पार्टी को चुनता है
आप ही के आदमी थे जिन्होंने पत्थर मारे हैं,
अरे देश देश की सेना के लिए रक्तदान करने
कि उस राज्य में वो चाहता है कि
आप ही
वाले को पार्टी से निकालते हो आप,
वो पर्टिकुलर पॉलिटिकल
आप ही के आदमी हैं।
शर्म नहीं आती तुमको?
पार्टी, एक मिनट डॉक्टर
कर लो गिरफ्तार जिन्होंने देश के तोड़ने
सेना के लिए जो
अवस्थी,
के नारे लगाए हैं।
रक्तदान करता है,
अवस्थी, आप
डॉक्टर
सेना को जो खून देना
जानबूझ के गिरफ्तार नहीं
अवस्थी एक मिनट,
चाहता है, उसको पार्टी से बाहर निकालते हो तुम, पार्टी से बाहर निकालते हो, शर्म नहीं आती?
करोगे क्योंकि आप ही के आदमी हैं और आपको जम्मू कश्मीर की सरकार छोड़नी पड़ेगी अगर उनको गिरफ्तार
देश से माफी मांगो
ठीक
करोगे तो।
तुम।
है,
आप अपनी जिग्नेश मेवानी को उना के इंसिडेंट के बाद आपने ही पैदा किया और अब वो बच्चा लड़ रहा है तो आपको दिल दर्द हो रहा है।
एक मिनट, प्रोफेसर वार्ष्णे, प्रोफेसर वार्ष्णे, प्रोफेसर वार्ष्णे एक मिनट,
अरे भैया हुर्रियत
आप ही ने उना
डॉक्टर
वाले भी
के दलितों को आक्रमण
अवस्थी,
गिरफ्तार हो गए, सब
किया।
डॉक्टर
गुजरात
गिरफ्तार हो गए,
अवस्थी
में सबसे ज्यादा आक्रमण हुआ
हुर्रियत
एक मिनट सर,
दलितों पे,
वाले भी गिरफ्तार हो गए,
आपको प्रोफेसर
आपकी सरकार में,
अरे हुर्रियत वाले
वार्ष्णे,
आपकी सरकार में।
भी गिरफ्तार हो गए।
प्रोफेसर वार्ष्णे आप इस तरह की डिबेट किसी भी न्यूज चैनल पर कर सकते हैं सर,
चिंता मत करो, सबका नंबर आने वाला है, सबका नंबर आने वाला है दिनेश
ये
बिजनेस चैनल पर।
वार्ष्णे, होशियार
एक मिनट
प्रोफेसर है, ये
रहना बिल्कुल।
डॉक्टर अवस्थी, एक मिनट मेरी बात सुनिए सर, आपको बहुत मौके मिलेंगे, अभी शाम भर है और न्यूज चैनल्स पर जाएंगे तो इस तरह से चीखा चिल्ली और हल्ला गुल्ला कर सकते हैं।
प्रोफेसर की भाषा नहीं हो सकती है।
आप में से किसी ने भी एक आम एक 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 आम आदमी के सवाल का जवाब नहीं दिया कि सर
मैं आपके दर्शकों के लिए बता रहा हूं।
अनन्या,
डॉक्टर डॉक्टर अवस्थी दो हज़ार अठारह में आज जो Mumbai की तस्वीरें हैं वो परेशान करती है सर। ट्रेनों को रोक दिया जाता है, बसों को जला दिया जाता है, लोगों के आने जाने पर रोक लग रही है, बंद हो जाता है पूरा का पूरा शहर, आम आदमी अपने घर में बंद होकर रह गया है। और आज दिन में एक समय तो ऐसा था सर कि स्कूल और कॉलेज जरूर यहाँ पर खुले हुए थे लेकिन बसें नहीं चल रही थी। आप समझने की कोशिश कीजिए कि घर पर जो माँ बैठी है वो क्या सोच रही होगी कि मेरा बच्चा वापस घर लौटेगा तो सही सलामत लौटेगा या नहीं लौटेगा।
तो अनुया जी इस, इस सवाल का जवाब भी सुन लीजिए कि देश की जनता, देश की अनुया जी इसका सवाल इस, जवाब सुन लीजिए कि देश की देश की जनता ने ऐसी राजनीति करने वालों को किनारे पे डाल दिया है, हाशिए पे कर दिया, वो कोशिश करेंगे।
अच्छा ठीक है सर, मेरे साथ अशोक भारती साहब हैं। I am so sorry, I am so sorry doctor Awasthi, I just request you I just request you to give me one minute. मेरे साथ अशोक भारती साहब है, दलित थिंकर है, बहुत समय से हमारे साथ बैठे हुए हैं, मैं उनके पास नहीं आ पाई। सर सबसे पहले तो माफ कीजिएगा कि आपके पास थोड़ा देरी से आ रहे हैं। सर असली स्थिति क्या है आप हमें बता दीजिए, क्योंकि आप हम सबसे शायद बेहतर जानते होंगे दलितों की स्थिति क्या है और क्या दलित सिर्फ याद आते हैं पॉलिटिकल पार्टीज को जब चुनाव होते हैं।
देखिए, यदि अगर एक दो मिनट आप मेरे को देंगी, अगर बिना अनइंटरप्टेड मेरे को इजाजत देंगे, हमको ये समझना है जी, हमको ये समझना है कि आज की स्थिति में उन्नीस राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, Maharashtra में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, केंद्र में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, लेकिन उनकी जो आइडियाज हैं, पब्लिक परसेप्शन ऐसा है कि वो अपर कास्ट, अपर क्लास, मनुवादी, ब्राह्मणवादी सरकार दलित उनको मानते हैं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, इजाजत है। हम्म
ऐसी स्थिति में जब कोरेगांव में तीन लाख लोग अपने पूर्वजों को याद करने जाते हैं, शौर्य दिवस मनाने जाते हैं, तो इस सरकार को यह समझना चाहिए जिन दलितों को वो अपने पक्ष में लाना चाहती है उनका वो कार्यक्रम शांतिपूर्ण कैसे संपन्न हो। लेकिन कुछ लोग जिनके नाम आपने बताए,
अशोक भारती साहब, दो सौ साल पुराना शौर्य दिवस आप मनाइए, आपने मनाया भी है, किसी ने कुछ नहीं कहा आपको, लेकिन मुझे ये बताइए सर कि उमर खालिद वहां पर क्या कर रहे थे?
देखिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि उमर खालिद का शौर्य, हाँ मैं आपकी बात बता, देखिए अगर आप
नहीं नहीं, आप मुझे बस ये बताइए उमर खालिद का क्या योगदान था सर वहां पर, किस हैसियत से वो वहां पर मौजूद थे?
आप मेरी मे, मैडम मेरे देखिए मैडम, मैं तो बाकी पॉलिटिकल पार्टी के वक्ताओं की तरह से नहीं हूं।
सर मैं चाहती ही नहीं कि आप
अगर आप मेरे सवाल
नहीं नहीं, आप पॉलिटिकल
बाकी पॉलिटिकल पार्टीज के
का जवाब नहीं सुनेंगी मैं चुप हो जाऊंगा।
पार्टीज के लोगों से भी ज्यादा
वक्ताओं की तरह जवाब दें।
आप सवाल पूछिए, अगर मेरा जवाब
पॉलिटिक्स कर रहे हैं। अगर आप दलित
आपने राजनीति करने
नहीं सुनेंगी मैं बंद कर दूंगा,
चिंतक हैं तो दलितों की समस्या की बात
के लिए उसे वहां पर बुलाया सर,
क्योंकि मैं ये कह रहा हूं कि
करिए, आप तो राजनीति करने
आपने
शौर्य
लगे हैं।
राजनीति करने के लिए उसे वहां पर बुलाया सर।
दिवस भीमा कोरेगांव में हुआ था, शनिवार वाड़े में नहीं हुआ था।
उमर खालिद को उस मंच पर क्यों बुलाया गया अशोक भारती जी?
नहीं, मैं वही बताना चाह रहा हूं आपको, आप सुनना तो चाहिए मैडम, आप सुनिए तो सही, आप मेरे को जवाब तो देने दीजिए।
बताइए, बताइए, जल्दी से बताइए। हाँ
मैं ये कह रहा हूं कि उमर खालिद जो भीमा कोरेगांव नहीं गया था, वो तो शनिवार वाड़े में था, तो भीमा कोरेगांव तो उससे बीस किलोमीटर दूर है,
हाँ
वो भी इकतीस तारीख को,
ठीक है, तो
तो वो गए
वो भी
शनिवार वाड़े में
कहां वहां पर?
इकतीस तारीख को।
तो भीमा कोरेगांव में तो दलित गए थे, बाहर गए थे, उन पर हमला हुआ।
उसे किस हक से बुलाया गया? शनिवार वाड़े में किस हक से बुलाया गया?
आप
अगर लोगों को
शौर्य दिवस मना
गांव की बात करने लगे,
उमर खालिद से
रहे थे
अभी पूरे Maharashtra की बात कर रहे थे, पूरे
प्रॉब्लम था तो उससे लड़ते,
सर, शौर्य
देश की बात करने लगे।
दलितों से क्या प्रॉब्लम था उनका?
दिवस मना रहे थे ना
और मैं ये भी बताना
बिल्कुल
अशोक भारती जी।
चाहता हूं, ये समझने की कोशिश कीजिए
गलत बोल रहे हैं।
अशोक भारती जी, राजनीति आपने भी की है,
कि जब से भाजपा की सरकार आई है,
उमर खालिद वही गया था,
राजनीति
हरियाणा में दलितों पर
ये
आपने भी की है।
अत्याचार हुए, उत्तर
झूठ बोल रहे हैं।
उमर खालिद वहां पर क्या कर रहे थे, आप इसका जवाब यहां पर दे दीजिए।
प्रदेश में चंद्रशेखर रावण जेल में बंद है, उस पर उन्होंने रासुका लगाया है, और कोरेगांव में हमला हुआ। जगह जगह जो दलितों पे हमला हो रहा है, मैं सोनकर शास्त्री जी बैठे हैं, उनसे कहना चाहता हूं, अरे भाई दलित इंसान है आप, अपनी सरकार को कहिए ना कि दलितों पे क्यों अत्याचार हो रहे हैं।
सर आप सोनकर शास्त्री जी से कुछ मत कहिए, आप पहले कहीं भी जाएंगे तो आपसे यही सवाल पूछा जाएगा कि
आप हमारे नुमाइंदे बन के भारतीय जनता
अनन्या
उमर खालिद किस हैसियत से दलितों के शौर्य दिवस का हिस्सा बन रहे थे।
पार्टी में हैं, फिर भी आप दलितों पर अत्याचार करवा रहे हैं, कैसे दलित है आप सोनकर शास्त्री जी, जो आपकी सरकार दलितों पे होते अत्याचार को नहीं रोक
अगर आप ये कहें कि पॉलिटिकल
नहीं
पा रही है।
पार्टीज या फिर केंद्र
अनन्या, अनन्या यहाँ पे
अरे ऐसे
सरकार दलितों के लिए कुछ
समझिए,
ऐसे कैसे चलेगा?
नहीं कर रही है
इतने सारे
शौर्य दिवस with
तो बात
member of
due
आगे बढ़ाई
parliament
permission of
जाएगी।
Dalit समाज से भारतीय जनता पार्टी के हैं,
police मनाया गया। जो अटैक हुआ वो with due permission of police नहीं हुआ है,
अरे सर,
एम एल ए इतने भारतीय
इसलिए
पूरी
जनता पार्टी के दलित
उनपे उनको
की पूरी राजनीति
समाज से आते हैं,
गिरफ्तार करना चाहिए।
तो आप ही कर रहे हैं।
फिर भी दलित आपकी सरकार
दोनों नेताओं को जो आर एस एस के हैं उनको गिरफ्तार करना चाहिए
शौर्य दिवस मनाने के लिए जिन लोगों को आपने बुलाया था और
यहाँ पर पिट रहे हैं,
और आर एस एस कंड्यूट ऑपरेशन में
जो शौर्य दिवस मना रहे थे उनको
नारे लगाए
फॉल्ट है।
के बारे में सोचिए।
भाई, सरकार ने
आर एस एस छुप के ऑपरेशन करती
दिल्ली
दलितों के खिलाफ मोर्चा
है, फिर कह
में मोर्चा
खोल
अनन्या जी,
देती है ये तो हमारे आदमी नहीं
दिया था,
दस करोड़ के बाद
है।
अगर आप मोर्चा खोलना चाहते
मुझे एक मिनट का समय दीजिए प्लीज।
प्रधानमंत्री जी बात करते हैं कब्रिस्तान और क्या कहते
हैं तो खोल लीजिए। दो हज़ार उन्नीस में आपके मोर्चे का
डॉक्टर शास्त्री,
हैं
जवाब देंगे हम।
देखिए
हम
शमशान घाट की, ये
अनन्या जी,
बताना चाहते हैं, भविष्य
डॉक्टर एक मिनट,
तोड़ने की बात नहीं है।
बनाना चाहते हैं।
डॉक्टर शास्त्री,
आपका राजस्थान का एम एल ए
इस घटना
डॉक्टर शास्त्री
क्या बोलता है, आपके मंत्री क्या बोलते हैं
के बाद
इस घटना
एक मिनट,
संविधान बदलना है, वो देश को
बात करो,
दलित समाज की एकता करेंगे,
तोड़ने की बात नहीं है।
प्रोफेसर
दलित की एकता करेंगे,
भारत के
वार्ष्णेय, यहां पर
दलित सिख एकता
टुकड़े होंगे,
यहां पर पॉलिटिकल
करेंगे
वो नारे लगाने वाला वहां
डिबेट जो
और दो हज़ार
पर क्या कर रहा था?
जो
वहां पर
उन्नीस में आपकी सरकार को हराएंगे हम।
डिबेट यहां शुरू हुई थी ना सर, वो इस बात से शुरू हुई थी कि आप सभी लोगों को शायद एक बार एक मिनट के लिए इस इस बारे में अपने ही दिमाग में आप सोच लीजिए।
शर्म नहीं आती तुम्हें? एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर होने के बाद तुम इस तरीके की बातें करते हो, तुम तोड़ना चाहते हो भारत को, तुम अपनी
मेरे ख्याल से बैठकर मंथन करेंगे तो बहुत ज्यादा
आप
राजनीति के लिए
समय
तोड़ रहे हो आप।
तोड़ना
लग जाएगा,
अनन्या जी,
चाहते हो।
बहुत ज्यादा
चीन से
इस
समय लग जाएगा।
चीन से भाषण
ये
इस देश में
सीखते हो अपनी।
सोचिए कि आप देश के साथ क्या कर रहे हैं।
दलितों को केवल इस्तेमाल किया गया है और मुझे
आम आदमी आप पर
भाई, दलितों ने
अफसोस हो रहा है
विश्वास करता है सर,
एक दिन धरना बंद कर दिया।
कि दलित चिंतक
भारतीय जनता
इसीलिए आपको उन पदों पर
भी इन,
पार्टी उन्नीस सौ नब्बे का
बैठाया गया है कि आप देश
इन सब चीजों के
अस्सी का दशक याद करो,
चलाएं, आप
शिकार हो गए हैं।
हर रोज दिल्ली बंद करती थी, हर रोज राज्य बंद करती थी, तब आप राजद्रोही नहीं थे।
राज्य चलाएं, इस तरह की घटिया राजनीति ना करें सर। दलितों के दलितों की राजनीति ना करें। यहाँ पर दो हज़ार अठारह में है हम, दो सौ साल पहले नहीं है।
दलितों पे हमला हुआ मैडम, दलितों पे हमला हुआ और वो रोए भी नहीं, वो चिल्लाए भी नहीं, वो विरोध भी ना करे, ऐसा कैसे चलेगा लोकतंत्र में?
और यकीन मानिए इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर इस तरह की डिबेट्स कर, करते जब हैं हम तो हम भी मजाक का पात्र बन जाते हैं। बहुत अच्छा होगा अगर हम सब लोग सोचें इस बारे में कि देश की संपत्ति को हम किस तरह से नुकसान पहुंचा रहे हैं।
अनन्या जी, अनन्या जी।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर शास्त्री आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। Amee Yagnik, thank you so much. Doctor Awasthi, professor Varshney और अशोक भारती, आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, आज की इस डिबेट का मकसद ये नहीं था कि हम इन पॉलिटिकल पैनलिस्ट को यहाँ पर बुलाएं और झगड़ा करें और इनकी ऊंची ऊंची आवाज यहाँ पर सुने। मकसद यहाँ पर यह था कि देश की एक देश में एक राज्य, महाराष्ट्र जैसा राज्य, उसकी राज उस, उस वहां पर फाइनेंशियल कैपिटल Mumbai एक दिन के लिए बंद हो जाती है, नुकसान होता है सरकारी संपत्ति को, आम आदमी को परेशानी होती है और परेशानी आप और सिर्फ हम लोगों को होती है। सब पॉलिटिकल पार्टीज बैठकर यहाँ पर सिर्फ अपनी रोटियां सेक रही हैं। आप लोगों को भी ये समझना होगा कि इस तरह की राजनीति ना करें, इससे ऊपर उठें। दो हज़ार अठारह में है हम हम यहाँ कोई अठारह सौ अठारहवीं सदी में या सत्रहवीं सदी में नहीं है। आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।